दोस्तों Pixelverse की एन एफ टी क्लेमिंग चालू हो चुकी है और अब आप इनके बोट के अंदर जाके अपनी एन एफ टी को क्लेम कर सकते हो। इस वीडियो के अंदर पूरा प्रोसेस के बारे में बात करेंगे, कैसे आप एन एफ टी को क्लेम करना है और एन एफ टी को क्लेम करने के लिए आपको zero point five ton coin की फीस लगेगी। तो क्या ये वर्थ भी है नहीं है? अगर आज हम zero point five ton coin लगाते हैं तो क्या आने वाले टाइम में हम दस टोन कॉइन, पचास टोन कॉइन या सौ टोन कॉइन इस एन एफ टी से अर्न कर सकते हैं, उसके बारे में इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं। साथ ही साथ आने वाले टाइम में एन एफ टी कैसे यूज होगी उसके बारे में बात करेंगे। एक आपको ऐसा प्रोजेक्ट बताऊंगा जो कि एप टर्मिनल के ऊपर लॉन्च होने वाला है। एप टर्मिनल एक बहुत बड़ा लॉन्च पैड है, पास्ट के प्रोजेक्ट उसके फिफ्टी एक्स हंड्रेड एक्स तक परफॉर्म किए हैं और ये पहला टैप टू अर्न उसके ऊपर लॉन्च हो रहा है। स्ट्रॉन्ग बैकर्स है इसके, तो इसमें भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हो, कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करनी है, फ्री में आपको कॉइन्स मिलेंगे। और इनका एक पूल भी चल रहा है दस हजार डॉलर और सत्तर हजार डॉलर का, जिसमें आप कैश अर्निंग भी कर सकते हो। इसी के साथ साथ डॉग्स का कुछ नया अपडेट आया कि चौदह ऑफ अगस्त को यहाँ पे लिस्टिंग हमें देखने को मिल सकती है। तो काफी इंटरेस्टिंग वीडियो रहेगी। वीडियो को सबसे पहले लाइक कर दो, चैनल पे सब्सक्राइब कर दो अगर आप नए हो तो। सबसे पहले यहाँ पे हम बात करें नए बोट की, चेरी नाम है इसका, लिंक आपको इसका डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एप टर्मिनल के ऊपर लॉन्च होने वाला है। ये भी टैप टू अर्न प्रोजेक्ट है, इसको सिंपली आपको ज्वाइन करना है, टैप करके आप यहाँ पे कॉइन्स अर्न कर सकते हो, इनके डिफरेंट टास्क कंप्लीट कर सकते हो सोशल मीडिया पे। और यहाँ पे आपको एक एयरड्रॉप का सेक्शन मिलेगा जिसके अंदर इनके बड़े बड़े पूल्स चलते होते हैं। दस हजार डॉलर का और सत्तर हजार डॉलर का यहाँ पे भी पूल चल रहा है। दस हजार डॉलर के अंदर ये पांच सौ लोगों को फ्री में यू एस डी टी देने वाले हैं, डिफरेंट डिफरेंट प्राइसेस रहेंगे, उसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हो। और बहुत ईजी है, मेरे को लग रहा है आने वाले टाइम में अच्छा परफॉर्म कर सकता है क्योंकि पिंक सेल, फजोड फाउंड्री जैसे बैकर्स हैं इनके पास, अच्छी पार्टनरशिप्स है। तो और पहले भी मैंने आपको बोला है कि जो बढ़िया प्रोजेक्ट्स हैं उनको आप मिस मत किया करो, क्योंकि आने वाले टाइम में आपको अच्छी अर्निंग उनमें से मिल सकती है। और अब बात करें Pixelverse की एन एफ टी के बारे में, तो यहाँ पे एन एफ टी क्लेमिंग इन्होंने थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई से चालू कर दी है। बट यहाँ पे सबसे बुरी बात यह है कि एन एफ टी की मिंटिंग करने के लिए आपको zero point five ton coin देना पड़ेगा। इससे रिलेटेड मैंने ट्वीट भी डाली और क्रिटिसाइज किया Pixelverse की टीम को कि यहाँ पे टैप टू अर्न का मतलब है कि लोगों को फ्री में एयरड्रॉप मिले। पहले जो लोगों को फ्री में एयरड्रॉप मिला था टोकन्स का, जिसमें लोगों को fifty two hundred, six hundred, five hundred tokens मिले थे, उसको वो सेल ही नहीं कर सकते, पूरा लॉकअप पीरियड लगा दिया। और अब जब एन एफ टी क्लेम करने की बात आई तो यहां पे zero point five ton coin देना पड़ रहा है, यानी कि लोगों ने कमाया तो है नहीं कुछ, लोगों से तुम रुपए मांग रहे हो। तो इसके लिए हमने पूरा क्रिटिसाइज किया है Pixelverse की टीम को। पहले भी जब टोकन लॉक इन्होंने किया था स्टार्टिंग के अंदर, तब भी हमने क्रिटिसाइज किया था, तब इन्होंने बोला था कि हम बाकी लोगों को भी एनएफटीज देंगे। और अब एन एफ टी के अंदर इन्होंने वाला पंगा किया तो वापस से हमने क्रिटिसाइज किया, इसके ऊपर ट्वीट किया और ज्यादा से ज्यादा लोग उसको सपोर्ट कर रहे हैं। आपको याद होगा हैमस्टर के अंदर भी जब ऐसी चीज हुई थी तब मैंने उनकी टीम के ऊपर कमेंट किया था, मैंने ट्वीट की थी और सभी लोगों ने सपोर्ट किया था। तो उनका दो दिन के अंदर ही आंसर आया था कि हम ये चीज नहीं करेंगे, जो आपका गेमिंग सेक्शन है वो रिमूव कर देंगे, उसके अंदर ज्यादा एड्स नहीं लेके आएंगे। तो मैंने आपको पहले ही बताया जो कम्युनिटी है इनके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, तो आप ज्यादा से ज्यादा जाके उस ट्वीट के ऊपर कमेंट्स करो, उसको शेयर करो, क्योंकि देखो मैंने आपको पहले भी बोला है मैं कम्युनिटी के साथ हमेशा खड़ा रहूंगा। ऐसा नहीं है कि मैंने कोई प्रोजेक्ट इंट्रोड्यूस कर दिया उसके बाद अगर वो चीज गलत कर रहे हैं कम्युनिटी के साथ तो हम उस पर ध्यान नहीं देंगे। आपको पता है मैं हमेशा अपनी कम्युनिटी के सपोर्ट में रहता हूं।
और अगर कोई भी प्रोजेक्ट ऐसी गलत चीजें करेगा तो हम उसके अगेंस्ट आवाज उठाएंगे और उसको बॉयकॉट कर देंगे। तो यहाँ पे Pixelverse की ये चीज मेरे को बिल्कुल भी सही नहीं लगी कि हम यहाँ पे पैसा अपना खुद का देके एन एफ टी हमें क्लेम करनी पड़ रही है, तो हमने जाके उनके ऊपर ट्वीट डाल दिया है। Let's see क्या रिस्पॉन्स हमें इनकी टीम की तरफ से देखने को मिलता है। बाकी आप इनके बॉट के अंदर जाओगे तो यहाँ पे आपको सेक्शन मिलेगा, यहाँ पे क्लेम एन एफ टी का ऑप्शन आ गया है। क्लेम एन एफ टी के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपसे zero point five ton coin मांगेगा। अगर आप zero point five ton coin यहाँ पे दे देते हो तो आपकी एन एफ टी यहाँ पे क्लेम हो जाएगी। अब यहाँ पे मेन क्वेश्चन आता है कि क्या एन एफ टी को क्लेम करना वर्थ है। तो देखो अभी के टाइम में तो कुछ नहीं पता एन एफ टी इनकी कैसे चलने वाली है, क्या चलने वाला है, बट ओवरऑल अगर हम बात करें तो इनकी टीम मेरे को बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी। पहले इन्होंने वो टोकन वाला इशू किया था, जब इन्होंने टोकन के ऊपर कुछ अनलॉक ही नहीं दिया, लोगों को अर्निंग ही नहीं हुई। उसके बाद अब इन्होंने वापस एक और बड़ी चीज कर दी है, इसका मतलब कि इनकी टीम के अंदर कुछ पंगा है। और अगर ये चीजें इंप्रूव नहीं करते हैं तो ओवरऑल इनका आने वाले टाइम में प्रोजेक्ट अच्छा नहीं चलने वाला। आप ऑलरेडी देख सकते हो इनका जो टोकन लिस्ट हुआ था वो स्टार्टिंग में इतना अच्छा परफॉर्म किया था, लोगों को लगा कि एयरड्रॉप मिलने वाला है। इनका कॉइन का प्राइस जो है वो दो सेंट से दस सेंट तक चला गया था, पांच गुना हो गया था, बट वापस इनका प्राइस जो है टोकन का वो दस सेंट से गिर के दो सेंट के आसपास आ चुका है, यानी कि ऑलमोस्ट पिचहत्तर से अस्सी परसेंट इनका टोकन डंप हो चुका है लास्ट के दस दिनों में, क्योंकि सब लोगों ने इनको बॉयकॉट करना चालू कर दिया। और हमने भी आपको पहले ये चीज बताई है, जो प्रोजेक्ट गलत करे, क्योंकि दूसरे प्रोजेक्ट भी उसको देख रहे होते हैं, हमने ट्वीट डाली, अब वो प्रोजेक्ट सिर्फ वो ट्वीट जो है वो सिर्फ Pixelverse के पास नहीं गई, वो दूसरे प्रोजेक्ट्स ने भी देखी, हैमस्टर कॉम्बैट ने देखी, टैप टू अर्न वालों ने देखी, और टैप स्वैप वालों ने देखी, मीम फाइव वालों ने देखी, सबने देखी। और वो लोग भी ये चीज ऑब्जर्व करते हैं कि अगर कम्युनिटी को ये चीज गलत लग रही है तो हम वो ऐसी चीज रिपीट ना करें। और इनकी एन एफ टी की क्लेमिंग टाइमिंग की बात करें तो चौदह अगस्त तक आप मैक्सिमम क्लेम कर सकते हो, अभी भी आपके पास चौदह दिन बाकी है। उसके बाद चौदह सितंबर को इसकी ट्रेडिंग स्टार्ट होने वाली है, यानी कि आप अगर आज क्लेम कर भी लेते हो तो आपको डेढ़ महीने का वेट करना पड़ेगा इसकी ट्रेडिंग स्टार्ट। और ट्रेडिंग स्टार्ट करने के बाद भी कोई श्योरिटी नहीं है यहाँ पे कितना प्राइस चलेगा, कैसा चलेगा। तो आप अपनी आवाज उठाते रहो, जो भी चीज गलत हो मैं आपके साथ सपोर्ट करता रहूंगा, मैं आपके लिए ट्वीट्स करता रहूंगा, क्योंकि आप डायरेक्टली जाके प्रोजेक्ट को कुछ नहीं बोल सकते हो, वो आपकी नहीं सुनेंगे। बट हमारा चैनल जो है वो एक मीडियम बन जाता है, हम इन्फ्लुएंसर है तो हमारी बात उनको सुननी पड़ती है, क्योंकि इतने सारे लोग एक साथ एंगेजमेंट दे रहे होते हैं तो प्रोजेक्ट का नाम खराब होता है। तो मैं आपको सिर्फ यही बोलता हूं, हम एज ए मीडिएटर हैं, बट मैं आपको सपोर्ट करता रहूंगा। तो मेक श्योर जो भी मैं ट्वीट वगैरह डालूं उसके ऊपर आप अपनी रिस्पॉन्स जरूर दिया करो, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंच सके वो, और उसके ऊपर कम्युनिटी की तरफ से, टीम की तरफ से इनकी कोई बढ़िया हमें पॉजिटिव रिस्पॉन्स देखने को मिले, जैसे हमें हैमस्टर के अंदर देखने को मिला था। और रही बात एन एफ टी क्लेमिंग की, तो मैं तो भी एन एफ टी क्लेम नहीं कर रहा हूं अभी, मैं वेट करूंगा जब तक मेरे को कुछ सॉलिड यहाँ पे रीजन नहीं मिलता है, क्योंकि मैं क्यों ही अपने टोन को इन्वेस्ट करूं। तो आपके पास अगर अच्छे खासे टोन कॉइन है, आपको फर्क नहीं पड़ता दो तीन पांच डॉलर से, तो आप एन एफ टी क्लेम करके रख लो। बट अगर आपके पास नहीं है, अगर आप स्ट्रेस में आ रहे हो कि कहां से टोन कॉइन खरीदूं मैं, तो आपको इतनी जरूरत नहीं है एन एफ टी की। मेरे को नहीं लगता आने वाले टाइम में बहुत ज्यादा वैल्यू बनेगी। फ्री में देते तो अच्छी थी बात काफी ज्यादा, बट अभी फ्री में नहीं मिल रही है तो आप इसको अवॉइड भी कर सकते हो। बाकी मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि हो सकता है इनकी टीम की तरफ से कुछ अपडेट आए और फ्री में ही एन एफ टी क्लेम का दे दे, जो कि हम चाहते हैं इनकी टीम की तरफ से। बाकी अगर आपके पास गैस फीस नहीं है टोन कॉइन के लिए, तो मैंने आपको पहले भी बोला है कि आप गिव अवे जरूर ज्वाइन कर लिया करो। Telegram के ऊपर डेली मैं अपने यूजर्स को टोन कॉइन के गिव अवे दे रहा हूं। और आपको पता है जितने भी टैप टू अर्न प्रोजेक्ट्स आएंगे सबको अंदर आपको गैस फीस की जरूरत पड़ेगी, सबके अंदर आपको टोन कॉइन की जरूरत पड़ेगी। और अभी तक मैं अपनी कम्युनिटी में एक हजार से ज्यादा लोगों को फ्री में टोन कॉइन गिव अवे कर चुका हूं और एवरी डे हमारा यहाँ पे गिव अवे चल रहा होता है, जो आप टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हो और सभी मेजर अपडेट आपको वहां पे मिल जाएगी, तो टेलीग्राम को मिस मत करना। अब बात करते हैं डॉग कॉइन, जो कि मैंने आपके साथ शेयर किया था बहुत ही इनिशियल स्टेज में। तो यहाँ पे इनकी टीम की तरफ से कुछ हिंट मिल रहा है। पहले इन्होंने कुछ ट्वीट डाली थी तो उसके ऊपर चौदह अगस्त की डेट मेंशन थी, चौदह के ऊपर ऐसे मार्क किया हुआ था, तो वहां से थोड़ा सा हिंट मिला। और अब वापस इन्होंने एक रिसेंटली ट्वीट डाली है कि चौदह अगस्त को बर्थडे है टेलीग्राम का और उसके ऊपर हमारी तरफ से भी एक मेजर अनाउंसमेंट आने वाली है, तो हो सकता है यहाँ पे ये लिस्टिंग की अनाउंसमेंट कर दे। और अपने क्लेमिंग जो हम डॉग कॉइन की क्लेम कर रहे थे, इतने टाइम से हम कॉइन्स अर्न कर रहे थे, वहां पे हमें क्लेमिंग का भी ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आपने डॉग कॉइन अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आपको सिंपली ज्वाइन करके वहां पे क्लेम के ऊपर क्लिक करना और आपको कॉइन्स मिल जाएंगे। और अगर हमें चौदह दिन के बाद लिस्टिंग देखने को मिल सकती है, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी एक डॉग कॉइन का प्राइस पांच से छह रुपए दस रुपए के आसपास चल रहा है और यहाँ पे अगर आपको पांच दस हजार कॉइन फ्री में मिल जाते हैं तो आपकी अच्छी वैल्यू उसके अंदर बन सकती है। बाकी आप बताइए आपके क्या ओपिनियन है, क्या Pixelverse ने यहाँ पे सही किया या नहीं किया। जो मैंने ट्वीट डाली थी उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, उसके ऊपर जरूर जाके अपना रिस्पॉन्स करो। आप बताओ, इनको बॉयकॉट करने की बात करो कि Pixelverse को बॉयकॉट कर देंगे, अगर इनको इतने सारे नेगेटिव रिस्पॉन्स दिखेंगे तो हो सकता है हमें कुछ अच्छा रिस्पॉन्स देखने को मिले। और इसलिए मैं आपको कहता हूं एक प्रोजेक्ट के ऊपर कभी भी डिपेंड मत रहो, आपको नहीं पता कौन सा प्रोजेक्ट जिसकी जितनी ज्यादा हाइप बनेगी वो प्रोजेक्ट उतना ही बुरा करेगा कम्युनिटी के साथ। यहाँ पे जो नए प्रोजेक्ट्स हैं उनको जरूर ज्वाइन करते रहा करो, बस प्रोजेक्ट अच्छा होना चाहिए, स्ट्रॉन्ग होना चाहिए और बैकर्स अच्छे होने चाहिए, ताकि वो आने वाले टाइम में अगर हम उसमें अपना टाइम इन्वेस्ट करें तो हमें कुछ वहां पे रिटर्न देखने को मिले। तो जो नया प्रोजेक्ट मैंने आपको बताया चेरी, उसको भी आप डिस्क्रिप्शन से ज्वाइन कर लो और नए अपडेट्स आपको पूरे टेलीग्राम पे मिलते रहेंगे। बाकी आप अपनी चीजें शेयर करो, कमेंट्स में ज्यादा से ज्यादा चीजें बताया करो ताकि हम जो है टैप टू अर्न के प्रोजेक्ट्स तक पहुंचा पाए ये बातें और वहां पे हमारी कम्युनिटी की सुनी जाए। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।